नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। कैलाश विजयवर्गीय ने कहा, ममता को सीएए और एनआरसी से वोट बैंक खोने का डर, इसलिए मानसिक संतुलन खो चुकी हैं। जी हां, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की अगुवाई में तृणमूल कार्यकर्ता नागरिकता संशोधन विधेयक और एनआरसी का विरोध कर रहे हैं। इस पर भाजपा महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने गुरुवार को कोलकाता में कहा कि ममता को इस कानून से अपना वोट बैंक खोने का डर है, इसलिए वे मानसिक संतुलन खो बैठी हैं। उन्हें डॉक्टर से जांच करानी चाहिए। इससे पहले ममता ने कहा था कि छात्र सीएए के खिलाफ लोकतांत्रिक तरीके से विरोध जारी रखे। हेमंत सोरेन के साथ झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस के एक एक मंत्री ले सकते हैं शपथ। मंत्रिमंडल का विस्तार विश्वास मत के बाद होगा। जी हां, झारखंड विधानसभा चुनाव में बहुमत हासिल करने के बाद हेमंत सोरेन 29 दिसंबर को दोपहर दो बजे मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। सूत्रों के मुताबिक उनके साथ झारखंड मुक्ति मोर्चा और सहयोगी दल कांग्रेस के एक एक मंत्री शपथ ले सकते हैं। बाकी मंत्रिमंडल का विस्तार विश्वास मत के बाद होगा। जिन दो मंत्रियों के शपथ लेने की संभावना है, उनमें झारखंड मुक्ति मोर्चा से स्टीफन मरांडी और कांग्रेस से आलमगीर आलम के नाम शामिल है। हालांकि अभी इसका आधिकारिक ऐलान बाकी है। आपको बता दें कि शपथ ग्रहण समारोह 29 दिसंबर को दोपहर दो बजे मोरहाबादी मैदान में होना है। तेज प्रताप के ससुर ने राबड़ी के खिलाफ किया केस, कहा मोबाइल और पासपोर्ट मांगे थे, कचरा नहीं। जी हां, राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव के बेटे तेज प्रताप यादव और बहू ऐश्वर्या के बीच चल रहा विवाद पुलिस तक पहुंच गया है। शुक्रवार को ऐश्वर्या के पिता चंद्रिका राय ने पटना के शास्त्री नगर थाने में राबड़ी देवी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। दरअसल राबड़ी देवी ने गुरुवार को दो पिकअप वैन में ऐश्वर्या का सामान भरकर चंद्रिका राय के घर भिजवाया था। इस पर चंद्रिका ने कहा था कि उन्हें सिर्फ कचरा भेजा गया है। हमने प्रोटेक्शन ऑफिसर को राबड़ी देवी के घर पर रखे ऐश्वर्या के पासपोर्ट, मोबाइल और अन्य दस्तावेजों को दिलवाने की मांग की है। राहुल गांधी ने आदिवासियों के साथ किया नृत्य, कहा भाई को भाई से लड़ाकर देश का फायदा नहीं होगा। जी हां, कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने शुक्रवार को छत्तीसगढ़ के रायपुर में पहली बार हो रहे राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का शुभारंभ किया। इस दौरान उन्होंने केंद्र सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि भाई को भाई से लड़ाने में देश का फायदा नहीं होगा, सबको साथ लिए बिना देश की अर्थव्यवस्था नहीं चलाई जा सकती। इस दौरान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने माड़िया गौड़ सिंह पहनाकर राहुल गांधी का स्वागत किया। उन्होंने राहुल गांधी को गोबर से तैयार नेम प्लेट भी गिफ्ट की। राहुल गांधी ने बस्तर के आदिवासी कलाकारों के साथ नृत्य भी किया।
गृहमंत्री amit shah ने कहा, नागरिकता कानून पर कांग्रेस एंड कंपनी फैला रही है अफवाह। जी हां, नागरिकता कानून को लेकर देश भर में प्रदर्शन के बीच bjp अध्यक्ष और गृह मंत्री amit shah ने कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधा है। शिमला में आयोजित एक रैली के दौरान गृह मंत्री amit shah ने कहा कि कांग्रेस एंड कंपनी नागरिकता कानून पर अफवाह फैला रही है कि यह अल्पसंख्यकों और मुस्लिमों की नागरिकता ले लेगा। amit shah ने कहा कि मैं राहुल बाबा को चुनौती देता हूं कि वह इस प्रावधान में कोई एक क्लाउज दिखाएं जिनसे यह पता चलता हो कि उससे किसी की भी नागरिकता चली जाएगी। गौरतलब है कि नागरिकता संशोधन कानून में भारत के पड़ोसी देश pakistan, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए प्रताड़ित सिख, ईसाई और हिंदुओं को नागरिकता देने का प्रावधान है, जिसको लेकर लगातार देश भर में विरोध प्रदर्शन हो रहा है। हेमंत सोरेन के शपथ ग्रहण में दिखेगी विपक्ष की ताकत, ममता बनर्जी भी होंगी इसमें शामिल। जी हां, पश्चिम बंगाल की सीएम और तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो ममता बनर्जी झारखंड के सीएम के तौर पर हेमंत सोरेन के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हो सकती हैं। शपथ ग्रहण समारोह 29 दिसंबर को झारखंड की राजधानी रांची में होगा। बनर्जी की पार्टी टीएमसी के एक वरिष्ठ नेता ने कहा कि झारखंड मुक्ति मोर्चा और हेमंत सोरेन के साथ हमारे अच्छे संबंध हैं। फिलहाल यह फैसला लिया गया है कि हमारी पार्टी की अध्यक्षा कुछ वरिष्ठ नेताओं के साथ 29 दिसंबर को शपथ ग्रहण में शामिल होंगी। उल्लेखनीय है कि विपक्षी पार्टियों के वरिष्ठ नेता हेमंत सोरेन के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। एक कार्यक्रम में इन नेताओं की उपस्थिति को देश भर में संशोधित नागरिकता कानून और प्रस्तावित राष्ट्रीय नागरिक पंजी के विरोध में हुए प्रदर्शनों की पृष्ठभूमि में एकता प्रदर्शन के रूप में देखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि यह कार्यक्रम शक्ति प्रदर्शन और विपक्षी नेताओं की एकता को प्रदर्शित करेगा।